गुड मॉर्निंग दोस्तों चलो आज आपको दिखाते हैं जून रॉप यह जो पौद आप देख रहे हैं और यह जो फल आप देख रहे हैं यह सेव और सेव में आजकल मई का महिना चला है ऊससे तो मई जून और जुलाई इनों में सेव में सेव की फसल का चून डॉप होता है जून डॉप का मलव यह होता है कि उछेक फल च especially when में कम जोर रह जातेach और वो इन तीनों मिनों में लगातार गिरते रहते हैं इसे ही जून ड्रॉप कहा जाता है सेव के फ़लो में जून ड्रॉप होने का मतलब है कि सेव के पौधों में कोबर क्रॉप है तो पौधा अपने आप ही एक्स्ट्रा फसल को गिरा देता है इसका ये भी कारण हो सकता है कि जमीन में नमी ना हो या कई बार कमजोर पॉलिनेशन की बज़ा से भी जून ड्रॉप की दिक्कत आती है ये जो सेब आप देख रहे हैं ये एक्चुली जून ड्रॉप में अपने आप गिर जाते हैं लेकिन आपको दिखाने के लिए ये इस तरह से सेवो को चेक किया जा रहा है जून ड्रॉप कई बार गलत सप्रे या खाद या फर्टिलाइजर के किसी पुशकततों के कम होने के कारण भी होता है पर अगर फसल सही लगी हो तो कुछ एक फलो को गिर में से कोई विसमस्या नहीं है जून ड्रॉप में गिनने वाले फलो की पहचान करना बहुत ही आसान है ये बिल्कुल कमजोर और छोटे फलोते हैं और जो ये सेव आप बड़े-बड़े से देख रहे हैं ये आने वाले समय में बड़े साइज के सेव बन जाएंगे और जो जून ड्रॉप बाले फल हैं वो अपने आप ही निचे गिरते रहेंगे ये प्रकृती का नियम है प्रकृती अपने आपको हर एक स्थिती में अपने नियम के मुताबिक ढाल लेती है जून ड्रॉप होने के कई फाइदे भी हैं जो बचे हुए सेव है उनको भरबूर पोश्कततों मिलता है और वो साइज में ज्यादा बड़े हो जाते हैं और इसके साथ ही जून ड्रॉप होने के तारण जो छुपे हुए कीट भी है जो सेवो को नुकसान पहुचाते हैं वो भी नश्ट हो जाते हैं झाल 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 झाल